तो दर्शकों, देखते ही देखते पूरा वर्ष भी खत्म होने को आ गया है और हम नवंबर के महीने में जल्दी प्रवेश करने जा रहे हैं और हमें ज़रूर जानना चाहेंगे ये महीना हमारे लिए कैसे जाएगा, जो भी ग्रह गोचर की स्थिति बनेगी उसका क्या परिणाम हमें जीवन को देखने को मिलेगा, क्योंकि हम ये समझेंगे हमारी मासिक राशि फलादेश की श्रृंखला में। हरे कृष्ण दर्शकों, Vedic Astro Kendra में आपका स्वागत है। मैं ज्योतिष आचार्य पूजा। तो हमारी मासिक राशि फलादेश की श्रृंखला में हमने अब तक आपको आठ राशियों के बारे में बता चुके हैं। आज की इस वीडियो में चर्चा करेंगे हमारी नौवीं राशि धनु राशि के बारे में, यानी धनु राशि के जातकों के लिए नवंबर का महीना कैसे रहेगा, क्या प्रभाव आपको अपने स्वास्थ्य में देखने को मिलेगा, जो भी ग्रह गोचर की स्थिति बनेगी उसके आधार पर हम आपको पूरा विश्लेषण प्रस्तुत करेंगे। इसके अलावा आपके शिक्षा करियर में किस प्रकार के उतार चढ़ाव से गुजरना पड़ सकता है, क्या सावधानी आपको बरतनी है, कुछ यही हाल समझेंगे आपके कार्यक्षेत्र का, यानी जो पहले से नौकरी पेशा लोग हैं उनके लिए कैसा रहेगा नवंबर का महीना, बिजनेस या व्यवसाय के लिए कैसा जाएगा, क्या निवेश के लिए कुछ अवसर मिलेंगे या कुछ सावधानी आपको बरतनी है, प्रेम संबंध यानी लव रिलेशनशिप के लिए कैसा रहेगा नवंबर का महीना, आप लोगों के बीच में किस प्रकार के रिलेशनशिप डेवलप होंगे, क्या विवाह की चर्चा चलेगी, सफल रहेगी, इसके अलावा विवाहित दंपत्ति के लिए कैसा रहेगा, क्या संतान प्राप्ति का सहयोग बनेगा, यह सब हम चर्चा करेंगे हमारी आज की श्रृंखला में। और साथ ही कुछ ज्योतिषीय प्रमाणिक उपाय, तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहे। दर्शकों, आप अपनी जन्म राशि लगन के अनुसार देख सकते हैं जो ग्रह गोचर की स्थिति बनने जा रही है नवंबर के महीने में वो इस प्रकार है। आपके लग्नेश बृहस्पति जो है छठे भाव में वृषभ राशि में गोचर कर रहे हैं, यहाँ पे जो बृहस्पति है वक्री अवस्था में है। तृतीय भाव में शनि गोचर कर रहे हैं, यहाँ पे भी शनि वक्री अवस्था में अपनी राशि कुंभ राशि में गोचर कर रहे हैं। राहु आपके चतुर्थ भाव में मीन राशि में गोचर कर रहे हैं, केतु उनके ठीक विपरीत भाव में यानी दशम भाव में कन्या राशि में गोचर कर रहे हैं। मंगल आपके अष्टम भाव में कर्क राशि में गोचर कर रहे हैं और मंगल नीच अवस्था में है। एकादश भाव में आपके सूर्य चंद्रमा के साथ गोचर करेंगे और यहाँ पे जो राशि है वो तुला राशि है, यहाँ पे जो सूर्य नीच अवस्था में है। इसके अलावा द्वादश भाव में शुक्र के साथ बुध गोचर कर रहे हैं वृश्चिक राशि में। आप कुछ परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा, जैसे शुक्र सात नवंबर को धनु राशि यानी आपके लगन में प्रवेश कर जाएंगे। शनि पंद्रह नवंबर को वक्री अवस्था से मार्गी हो जाएंगे, डायरेक्ट हो जाएंगे, बहुत राहत वाली बात रहेगी। और सूर्य 16 नवंबर को वृश्चिक राशि यानी द्वादश भाव में प्रवेश कर जाएंगे या अपनी नीचे अवस्था से बाहर निकल आएंगे। इसके अलावा बुध 26 नवंबर को वक्री अवस्था में आ जाएंगे। तो ये आप परिवर्तन आप देखेंगे नवंबर के महीने में, उसका क्या परिणाम आपको देखने को मिलेगा। लेकिन शुरुआत करने से पहले मैं आपसे एक निवेदन करना चाहूँगी कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस करें। इसके अलावा आप हमारे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। स्वास्थ्य की यदि हम बात करें, देखिए बृहस्पति वैसे ही आपके छठे भाव में लंबे समय से गोचर कर रही हैं। अब यहाँ पे बृहस्पति वक्री अवस्था में आ गई हैं, तो नेचुरली आप अपने स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं को थोड़ा बहुत ही जल्दी आप कह सकते हैं कि जल्दी प्रोग्रेस होते हुए नहीं देख पाएंगे, बहुत स्लो प्रोग्रेस देखेंगे। साथ ही कुछ समस्या आपकी काफ़ी लंबे समय तक बनी रह सकती है, निरंतरता उसमें आप देखने को मिल सकती है। इसमें आप जैसे पेट की समस्या होगी, लीवर की समस्या होगी, तो अपने खान पान को आपको उचित रखना है। खान पान की वजह से ही कुछ अन्य समस्याओं का सामना आपको करना पड़ सकता है। इसमें अगर आपको शुगर की समस्या है या आपको स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो ये सारी समस्या एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई है। तो अगर आप छो, छोटी सी भी लापरवाही आप करते हैं तो उसका परिणाम आपको देखने को मिलता है जो आपके विपरीत रह सकता है। तो आप अपने जो अच्छे से ध्यान रखें।
इसके अलावा राहु और केतु आपके चतुर्थ और आपके दशम भाव में गोचर कर रहे हैं और साथ ही मंगल आपके अष्टम भाव में नीच अवस्था में गोचर कर रहे हैं। रक्त विकार की समस्या है या आपको पहले से कुछ ब्लड से रिलेटेड प्रॉब्लम है जैसे बीपी की समस्या, तो उसमें आपको काफ़ी सावधानी बरतनी है। चोट इत्यादि का भय बना हुआ है तो अगर आप सावधानी नहीं बरतेंगे तो आप कहीं ना कहीं समस्या में पड़ सकते हैं। हृदय के मरीज है तो वो भी अपना अच्छे से ध्यान रखें, किसी प्रकार के कोई स्ट्रेस लेने से बचना होगा। <clears throat> मंगल की दृष्टि आपके द्वितीय भाव में पड़ रही है, आपके द्वितीय भाव में पड़ रही है, तो कहीं ना कहीं अपनी वाणी की वजह से किसी को आहत कर सकते हैं, किसी को नुकसान पहुंचा सकते हैं या अपने गलत खान पान या गलत संगति के कारण भी कुछ नुकसान उठाना पड़ सकता है। अपने हाव भाव को आपको देखना होगा, अपने एसोसिएशन को देखिए, अपने लोगों को देखिए, अपने आसपास के लोगों को देखिए, जिनके साथ भी आपका उठना बैठना है उसको आप अच्छी से दृष्टि बनाए रखें। कहीं ना कहीं इनकी वजह से भी आप किसी समस्या में पड़ सकते हैं, तो कुल मिला के सावधान रहना है आपको। छोटी मोटी समस्या अगर आपको है तो आपको जल्दी राहत देखने को मिलेगी मध्य नवंबर के बाद, जैसे ही शनि जो है वक्री अवस्था से बाहर आएंगे, सूर्य भी जो है नीचे अवस्था से बाहर आएंगे, तो कहीं ना कहीं आपको इसका जो परिणाम है थोड़ा सा आपको पॉजिटिव देखने को मिलेगा। लेकिन पूर्णतः आपको देख पूर्णतः पॉजिटिव देखने के लिए थोड़ा समय लग सकता है, क्योंकि बृहस्पति <clears throat> अभी आपके छठे भाव में गोचर कर रहे हैं। दूसरी बात, बृहस्पति यहाँ पे वक्री अवस्था में है, तो जब तक जो बृहस्पति मार्गी ना हो जाए, डायरेक्ट ना हो जाए, तब तक आपको कहीं ना कहीं कोई समस्या आपको पुरानी भी देखने को मिल सकती है। कुछ वात से रिलेटेड प्रॉब्लम या कुछ वात की वजह से एसिडिटी की समस्या, पित्त की समस्या थोड़ी बढ़ सकती है। तो जैसे मैंने कहा है, खान पान को उचित रखें, व्यायाम रखें और आप हो सके तो ध्यान या मेडिटेशन करें, जिससे आपके स्ट्रेस की जो समस्या है वो दूर हो सके। शिक्षा करियर के लिए कैसे रहेगा वो हम समझेंगे। पंचमेश अष्टम भाव में नीच अवस्था में गोचर करें तो कह सकते हैं कि अभी समय आपके विपरीत चल रहा है। कहीं ना कहीं रुकावट, अवरोध या ब्रेक भी देख सकते हैं। जिस फील्ड में आप जाना चाह रहे हैं, जिस फील्ड में आप प्रयास कर रहे हैं, वहां से भी कुछ खास परिणाम आपको देखने को नहीं मिल पाएगा। इसके अलावा ये हम समझे तो आपके जो भी आपके बदलाव है करियर को लेकर, उसमें भी आप काफ़ी भारी परिवर्तन देख सकते हैं। कुछ मजबूरी वश या कुछ समझौता वश आपको आ, कुछ ऐसे क्षेत्र में जाना पड़ सकता है जिसमें आप जाना पसंद नहीं करेंगे। तो इस प्रकार के परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा। ऊर्जा काफ़ी लो रह सकती है। अपनी ऊर्जा को पॉजिटिव बनाए रखने के लिए आपको भरसक प्रयास करना पड़ सकता है। इसके अलावा यदि हम समझिए आप कंपटीशन के प्रयास कर रहे हैं तो आपको थोड़ा सा प्रयास अधिक करना पड़ सकता है। संघर्ष की थोड़ी सी लंबी चल सकती है। कुछ कई बार प्रयास करने के बाद ही आपको सफलता देखने को मिलेगी, लेकिन सफलता आपको ज़रूर मिलेगी। इसके अलावा अगर आप कैंपस प्लेसमेंट के लिए प्रयास कर रहे हैं तो अपनी जो ग्राउंड रियलिटी उसको समझें। कहीं ना कहीं आप जो ग्राउंड रियलिटी को उसको मिस करते नजर आ सकते हैं। इसके अलावा आप अगर कुछ ऑफर आपको मिले तो उसके बारे में अच्छे से ज़रूर पता लगाएं। हो सकता है जो आपको दिख रहा है वैसा ना हो। हालांकि शुरुआत थोड़ी आपको कह सकते हैं कि उम्मीद अनुसार मिल रही है, लेकिन फिर भी आप अपने कॉन्फिडेंट को, आत्मविश्वास को बनाए रखें। कहीं ना कहीं इसका असर आपके प्रदर्शन में देखने को मिल सकता है, क्योंकि सूर्य अभी जो है नीचे अवस्था में है, एकादश भाव में गोचर करें जो लाभ का स्थान है, तो आपको कुछ समझौता के लिए, कुछ एडजस्टमेंट के लिए भी कहा जा सकता है। लेकिन अगर मध्य नवंबर की बात की अगर हम बात करें तो वो सिचुएशन आपके लिए ज़्यादा फेवरेबल रह सकती है।
पर वही बात है कि जो सूर्य आपके द्वादश भाव में चले जाएंगे तो ये आपके कॉन्फिडेंस को कहीं ना कहीं आहत ज़रूर करेंगे, तो अपना कॉन्फिडेंट आत्मविश्वास को बनाए कर चले। दूसरी बात, केतु आपके दशम भाव में गोचर करें तो करियर की शुरुआत आप कर रहे हैं, इंटर्नशिप के ऑफर मिले हैं, कुछ नई जॉब की शुरुआत कर रहे हैं तो काफ़ी एडजस्टमेंट आपको करना पड़ सकता है। हालांकि कुछ मन आपका अफसोस में आ सकता है कि आप जिस प्रकार के माहौल सोच कर आए हैं, जिस प्रकार के वातावरण या परिस्थिति को सोच कर आए हैं, वैसे आपको देखने को नहीं मिल पा रही है, तो कुछ एडजस्टमेंट आपको करना पड़ सकता है। देखिए, आप कितना भी परिवर्तन कर लें, केतु आपके दशम भाव में ही रहेंगे फिलहाल, अभी यहाँ पर गोचर करें, इसमें समय लगेगा, तो थोड़ा सा आपको कह सकते हैं कि धैर्य धारण करके चलना होगा। इतनी जल्दी आप उम्मीद को हार के ना बैठें, हताश होकर ना बैठें, आपको परिवर्तन ज़रूर देखने को मिलेगा, समय के साथ ज़रूर मिलेगा, क्योंकि ग्रह गोचर की स्थिति जब भी विपरीत भाव में चलती है तो उसका परिणाम ज़रूर देखने को मिलता है। तो ये बात आप मान के चलें कि ये स्थिति जो है वो अस्थायी है, परमानेंट नहीं है, इसमें परिवर्तन होगा, थोड़ा सा आपको समय लग सकता है, तब तक आपको धैर्य बना के चलना होगा। कार्यक्षेत्र माहौल कैसे रहेगा, जो पहले से नौकरी पेशा लोग हैं उनके लिए हम समझेंगे। जैसे मैंने बताया कि दशम भाव में केतु गोचर कर रहे हैं और दशमेश बुध आपके जो है द्वादश भाव में गोचर कर रहे हैं। यहाँ पे थोड़ी स्थिति आपके लिए विकट रह सकती है, विपरीत रह सकती है। काम में मन नहीं लगना, काम का पूरा ना होना, काम में कोई ना कोई कमी निकलना, प्रदर्शन में कमी देखना, लाभ के लिए आप प्रमोशन के लिए प्रयास करें तो उसमें भी कुछ खास आपको परिवर्तन देखने को नहीं मिल पाना, आपको अपने सहयोगियों से जो भी अपेक्षा रहे उसमें भी काफ़ी कमी आपको देखने को मिल सकती है, जहाँ पे आपको ऐसा लग रहा है कि कोई आपके फेवर में पर कोई फेवर में नहीं है। दूसरी बात यह है कि एकादश भाव में क्योंकि सूर्य नीच अवस्था में है तो अधिकारी से या सीनियर से भी कोई खास सपोर्ट आपको नहीं मिल पाएगा, सिर्फ नाम का ही सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा। कुछ ऐसे वाकया भी हो सकते हैं जिसमें आपकी आंखें खुल जाएं, जो लोगों के प्रति आपकी जो विश्वास है उसमें थोड़ा सा परिवर्तन आपको देखने को मिले। मंगल अष्टम भाव में बैठ के एकादश भाव में दृष्टि डाल रहे हैं, परिवर्तन आपको जरूर देखने को मिलेगा, या आप आपके काम में कुछ वृद्धि देखने को मिल सकती है, कुछ ग्रोथ के प्रमोशन के चांसेस बनेंगे ज़रूर, लेकिन थोड़ा सा कह सकते हैं कि अपेक्षा अनुसार नहीं रहेंगे तो कह सकते हैं कम में थोड़ा सा संतुष्टि करनी पड़ सकती है, या आपको अपेक्षा अनुसार परिणाम मिल भी रहे हैं तो उसमें काफ़ी कंडीशंस हैं, बहुत कुछ आप कह सकते हैं कि चुनौती आपको देखने को मिल सकती है, चैलेंजेस आपको देखने को मिल सकते हैं। आप नई जॉब के लिए प्रयास कर रहे हैं तो कई बार प्रयास करना पड़ सकता है, क्योंकि एक बार में सफलता मिलने में संदेह है। मध्य नवंबर के बाद तो कह सकते हैं कुछ स्थिति थोड़ा सा सुधार आपको जरूर देखने को मिलेगा, पर पूर्णतः सुधार करने के लिए थोड़ा समय लग सकता है। तब तक अगर आपके जीवन में संघर्ष चल रहा है किसी अपनी परिस्थिति को लेकर या अपनी नई जॉब को लेकर, तो ये मान के चलिए कि ये आपके लिए सीढ़ी का निर्माण कर रहे हैं, जल्दी आपको पर, जो है सफलता देखने को मिलेगी, लेकिन तब तक धैर्य धार्य करना है। जितना एक्सपीरियंस अनुभव आप लेंगे उतना ही आप परिपक्व होंगे, मैच्योर होंगे, उतना ही आप एक सही डिसीजन निर्णय, निर्णय ले पाएंगे।
फिलहाल अपने कार्य क्षेत्र में जो भी आपका माहौल बन रहा है, आपके विपरीत बन रहा है, जिस प्रकार के भी बन रहा है, उसमें मन लगाने का प्रयास करें, काम में फोकस बनाने का प्रयास करें। स्थिति परिवर्तन होगी पर समय लगेगा, थोड़ा सा समय लगेगा। और दूसरी बात यह, अगर आप दूसरी जॉब में भी जाएंगे तो भी आप, जैसे मैं बताती हूँ, जब तक ग्रह में ग्रह गोचर की स्थिति में परिवर्तन नहीं होता तब तक वो एनर्जी आपके साथ चलती है, तो वही ऊर्जा आप लेके जाएंगे तो फिर वही प्रॉब्लम रहेगी। तो बेहतर यही रहेगा, प्रतीक्षा करें सही मौके का और सही अपॉर्चुनिटी का। जैसे ही आपको मिलती है आप ज़रूर उसको प्राप्त, उसको ज़रूर ग्रहण करें। पर इसका मतलब ये नहीं है कि आप हताश निराश होकर बैठ जाएं, समय लगेगा, आपका जो भी समय परिवर्तन होगा जल्दी होगा, तब तक धैर्य धारण करें। इसके अलावा स्थान से बाहर अगर आप प्रयास कर रहे हैं तो मध्य नवंबर के बाद कुछ आशा की किरण नजर आएगी। व्यवसाय बिजनेस के लिए कैसा रहेगा नवंबर का महीना? सप्तमी जो है, जो बुध है वो द्वादश भाव में शुक्र के साथ गोचर कर रहे हैं, तो एक प्रकार से कह सकते हैं एक अच्छी नेगोशिएशन आप देख सकते हैं जब आप विदेश के साथ डील करते हैं या विदेशी कंपनी के साथ अगर आप बिजनेस में हैं तो डेफिनेटली कुछ अच्छे ऑफर्स आपको ज़रूर मिल सकते हैं। इसके अलावा अगर आप प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो उसमें आप कुछ बड़े इन्वेस्टमेंट की प्लानिंग कर रहे हैं या कुछ अपनी तरफ से बड़ा प्लान कर रहे हैं तो उसके बारे में अच्छे से ग्राउंड रियलिटी जानकर करें, क्योंकि कहीं ना कहीं आप कोई दाव या किसी पेच में फंस सकते हैं जिसमें आपको कई बार प्रयास करना पड़ सकता है और कुछ ऐसी समस्या भी हो सकती है जो काफ़ी समय लग सकती है उसमें से बाहर निकलने का। तो इतने जल्दबाजी जल्दबाजी बिल्कुल ना दिखाएं, जो भी हो सोच समझ कर आप इन्वेस्टमेंट करें। इसके अलावा शेयर मार्केट में आपको मध्य नवंबर के बाद कुछ राहत ज़रूर देखने को मिलेगी। आपको अपने व्यवहार में कुछ परिवर्तन लाना होगा, आप अपने करेज को, अपनी हिम्मत को बनाए रखें। कहीं ना कहीं आप इसके इसमें पिछड़ रहे हैं और इसी यही वजह हो सकती है जो आप एक कारगर निर्णय नहीं ले पा रहे हैं अपने बिजनेस को लेकर या किसी रिस्क को लेकर। तो जहाँ पे भी अगर आप कुछ प्लान कर रहे हैं तो उसमें कुछ ना कुछ आप अपने भय को देख रहे हैं, अपने भीतर लो कॉन्फिडेंट को देख रहे हैं, तो इसकी वजह से भी कुछ आप नए अपॉर्चुनिटी को मिस कर सकते हैं या उससे चूक सकते हैं। तो ये एक समस्या आपको देखने को मिल सकती है। तो कहीं ना कहीं आपको अपनी हिम्मत बना के चलना होगा। हालांकि मध्य नवंबर के बाद कुछ परिवर्तन जरूर देखने को मिलेगा। कुल मिला के आपको अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना होगा, तभी आप कुछ सफलता देख पाएंगे। इसके अलावा अगर आप फाइनेंशियल सेक्टर की हम बात करें तो उसमें ठीक है, एक प्रकार की कह सकते हैं कि कांस्टेंट एक स्टेबिलिटी आपको ज़रूर देखने को मिलेगी। कुछ ज़्यादा हाइप तो नहीं है, लेकिन हाँ फिर भी कुछ बेहतर आपको ज़रूर देखने को मिलेगा नवंबर के महीने में। इसके अलावा जैसे ही जो एकादश के स्वामी आपके जो लगन में प्रवेश करेंगे शुक्र, तो आप देखेंगे कि आपकी जो आइडियाज़ है, आपकी क्रिएटिविटीज़ है, आपके जो भी फाइनेंस रिलेटेड प्रॉब्लम है वो सारी धीरे धीरे दूर होती जा रही है। पर समय लग सकता है, पर क्योंकि यहाँ पे शुक्र अपनी शत्रु राशि में होंगे तो जो कह सकते हैं कि जो भी परिवर्तन अगर आप देखेंगे तो उतना आसान नहीं होगा, संघर्ष देखने को ज़रूर मिलेगा, एफर्ट डालना पड़ सकता है। कुल मिला के आपकी जो भी मेहनत है उसका आपको उचित परिणाम ज़रूर देखने को मिलेगा। अब हम समझें कि आपकी लव रिलेशनशिप या प्रेम संबंध के लिए कैसा रहेगा नवंबर का महीना। पंचमेश अष्टम भाव में गोचर करें, नीच अवस्था में है। कहीं ना कहीं आप लोग की एनर्जी है बहुत ही लो में रह सकती है, जहाँ पे पार्टनर आपके विपरीत कोई निर्णय ले सकते हैं, आपके विपरीत दिशा में चल सकते हैं, उनका व्यवहार आपकी समस्या परे रह सकता है, कोई बात वो आपसे छुपा सकते हैं।
ये एक वजह हो सकती है कि आपके रिलेशनशिप में खटास उत्पन्न हो और जिसकी वजह से कोई डिस्टेंस भी देखा जा सकता है, तो कुछ अस्थायी ब्रेकअप की संभावना भी देखी जा सकती है। विवाह की चर्चा आप बिल्कुल भी ना करें फिलहाल, अगर आप करना चाह रहे हैं तो अभी समय आपके बिल्कुल विपरीत चल रहा है। सप्तमेश द्वादश भाव में गोचर करें, उसके बाद 26 नवंबर को वक्री अवस्था में आएंगे, तो कहीं ना कहीं ये आपके लिए परेशानी उत्पन्न कर सकते हैं। आपको आपके अपने जो है घर वालों का सपोर्ट तो ना के बराबर मिलेगा, साथ ही आपके पार्टनर का सपोर्ट भी कोई खास आपको देखने को नहीं मिल पाएगा। तो कुल मिला के आप कह सकते हैं कि बहुत ही सावधानी आपको बरतनी है। अपने किसी प्रकार के निर्णय से लेने से पहले आपको 10 बार सोचना होगा, किसी से सलाह या परामर्श लें। दूसरी बात यह कि सबसे पहले आप अपने रिलेशनशिप के बारे में स्वयं आश्वस्त हो कि आप जिनके साथ अपने जीवन बिताना चाह रहे हैं उनकी तरफ से भी आपको पूरा इक्वल सपोर्ट देखने को मिल रहा भी है या नहीं मिल रहा है, उसके बाद ही कुछ आप डिसीजन लें, अन्यथा आप कहीं ना कहीं आ, अपने आप को किसी एम्बेरसिंग सिचुएशन में डाल सकते हैं, तो इससे आपको बचना होगा। विवाह की चर्चा अगर जनरली आपके परिवार में चल रही है फिलहाल, तो हो सकता है कि स्थान से बाहर या किसी अन्य क्षेत्र से आपको कुछ विवाह का प्रस्ताव मिल जाए, इसकी भी प्रबल संभावना बनी हुई है। पर क्योंकि अभी उसमें सफलता होने में संदेह है, तो उसमें थोड़ा सा कह सकते हैं कि उतार चढ़ाव के बाद सफलता आपको जरूर देखने को मिलेगी। तो कह सकते हैं बात बनते बनते रुक जाएगी, फिर बनेगी और फाइनली फिर वो कंफर्म होगी। तो इस प्रकार से उतार चढ़ाव से आपको देखने को मिल सकता है। अब विवाहित दंपति के लिए कैसा रहेगा? देखिए, सप्तमेश आपके द्वादश भाव में गोचर कर रहे हैं, कहीं ना कहीं आप लोगों के बीच में कोई छोटा मुद्दा बड़ा झगड़े का कारण बन सकता है। कुछ खर्चे को लेकर भी इस प्रकार के वाद विवाद देखे जा सकते हैं, कुछ नुकसान की स्थिति भी देखी जा सकती है जिसकी वजह से आप लोग के बीच में एक प्रकार के आर्ग्यूमेंट्स देखी जा सकती है। आपके जो जीवन साथी है उनके स्वास्थ्य में भी कुछ कमी की वजह से भी कुछ भागदौड़ या संघर्ष की स्थिति देखी जा सकती है। तो ये आप समस्या देख सकते हैं। हालांकि आप एक दूसरे को आ, समझ रहे हैं और समझने का प्रयास कर रहे हैं, पर परिस्थिति वश कुछ ऐसी सिचुएशन देखी जा सकती है जिसमें आप दोनों की सोच विपरीत दिशा में रह सकती है। एक मत होने में भी समय लग सकता है, काफ़ी संघर्ष की स्थिति देखी जा सकती है जहाँ पे आप किसी प्रकार का सहयोग और सपोर्ट देते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। कहीं ना कहीं आप अपने पुराने मुद्दों को लेकर ही अपने जो एक उलझन का कारण आप अपने संबंध में बनाने का प्रयास कर रहे हैं, इससे आपको बचना होगा। पुरानी बातों को भूलकर आप भविष्य के बारे में सोचें और अपने वर्तमान के बारे में ज़्यादा विचार करें, तो उसी में आप जीने का प्रयास करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। किसी प्रकार के कॉपरेशन सहयोग एक प्रकार के संबंध को मजबूती प्रदान करता है, तो ये बात आपको समझनी चाहिए। इसके अलावा परिवार के सपोर्ट में भी काफ़ी कुछ आपको चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, जहाँ पे परिवार वाले आपकी सोच से विपरीत रह सकते हैं, कुछ शिकायत या कुछ ब्लेम्स आपको लग सकते हैं जो आपके संबंध को और भी ज़्यादा प्रभावित कर सकते हैं। तो इस प्रकार आपको ये कुछ उतार चढ़ाव से गुजरना पड़ सकता है। आप संतान प्राप्ति के लिए जो सहयोग है अभी फिलहाल तो बनता नजर नहीं आ रहा है। अगर कुछ नुकसान इसकी वजह से उठाना पड़ रहा है, कुछ मेडिकल इश्यूज आपको देखने को मिल रहे हैं, तो आप शांत भाव में रहें, पहले आप उसको सॉर्ट आउट करें, थोड़ा समय लें, फिर उसके बाद आप प्रयास करें। इसके अलावा अगर हम समझें कि संतान अगर पहले से है तो उनसे आपको काफ़ी उतार चढ़ाव गुजरना पड़ सकता है। संतान का व्यवहार काफ़ी अनुचित रह सकता है जो आपको आ, कह सकते हैं कि स्ट्रेस भी दे सकता है, तनाव भी दे सकता है, तो जिसकी वजह से थोड़ा सा आप अपसेट भी हो सकते हैं। उपाय की बात कर लेते हैं, उपाय आपको ज़रूर करना चाहिए। आपको मंगल का उपाय ज़रूर करना चाहिए, जिसमें आपको प्रत्येक मंगलवार को हनुमान जी के मंदिर जाके उनका आशीर्वाद लेना है, उनका दर्शन करने हैं और हो सके तो लाल वस्तु को आप दान कर सकते हैं। हर रोज़ आप हनुमान चालीसा भी पढ़ सकते हैं, इससे आपके मंगल देव मजबूत होंगे। लाल वस्तु का दान देना भी एक प्रकार से एक अच्छा इसका उपाय माना गया है। अगर आप चाहें तो गाय को गुड़ और रोटी प्रत्येक मंगलवार को खिला सकते हैं, ये भी बहुत बड़ा कारगर उपाय है। इसके अलावा अगर आप अपने लग्नेश का उपाय करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि लग्नेश आपकी छठे भाव में वक्री अवस्था में है। तो ऐसे में आपको अपने बृहस्पति को मजबूती प्रदान करनी है, उसके लिए आप पूजा पाठ या मंत्र जाप कर सकते हैं। इसके लिए आप बृहस्पति के बीज मंत्र का जाप कर सकते हैं, ओम गम गुरुवे नमः। इसके अलावा आप हो सके तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का भी 108 बार जाप कर सकते हैं। आप प्रत्येक बृहस्पतिवार को विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कर सके तो ये बहुत ही अच्छी बात रहेगी। तो ये आपके समस्त कलेशों को दूर करती है और आपके जितने भी विघ्न बाधा है उनको भी दूर करती है। तो ये आप ज़रूर करें, इससे आपके लग्नेश मजबूत होंगे। तो अगर ये उपाय करेंगे तो श्रद्धा विश्वास के साथ ही करें और लंबे समय तक करेंगे तो अच्छी रहेगा। तो दर्शकों, आपके जो भी प्रश्न, सजेशन या राय है आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें। हरे कृष्णा।